हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि हम भारतीय रेलवे में हुए बड़े परिवर्तन की बात करें पिछले करीब तीन से चार सालों में, तो हमारी भारतीय रेलवे अब प्रॉफिट ओरिएंटेड हो चुकी है, यानी कि धीरे धीरे वो लाभ कमाने की ओर बढ़ रही है। इसके लिए जो तमाम संसाधन है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। चाहे हम बात करें स्लीपर क्लास के ट्रेनों की संख्या को कम करने की, या फिर हम बात करें उन ट्रेनों की जिनमें पहले स्लीपर क्लास के डब्बे काफ़ी ज़्यादा थे, अब काफ़ी कम हो चुके हैं। और दोस्तों, इसी के साथ साथ हमारी भारतीय रेलवे एक्सटर्नल सोर्सेज से भी इनकम कर रही है। अब दोस्तों, इसी क्रम में हमारी भारतीय रेलवे ने एक बड़ा फैसला किया है जिससे रेलवे की जो आमदनी है वो कई गुना बढ़ जाएगी, लेकिन इससे यात्री परेशान नहीं होंगे। दोस्तों, क्या है यहाँ पे फैसला, कैसे इससे बड़ा परिवर्तन होगा, आज के इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे पूरे डिटेल के साथ। दोस्तों, करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे फैसले की बात करें तो पूर्वोत्तर रेलवे ने एक टेंडर निकाला है जिसमें यह बताया गया है कि पूर्वोत्तर रेलवे से चलने वाली करीब तेरह जोड़ी ट्रेनों में एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा और इसके लिए टेंडर निकाला गया है। और दोस्तों, इसमें से जो अधिकतर ट्रेनें हैं वो हमारे बिहार की हैं। यदि हम यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो एडवर्टाइजमेंट ट्रेनों के बाहर में किया जाएगा। जैसा कि आप सामान्यतया देखते हैं कई जगह एस बी आई, कई जगह अडानी या फिर विक्रम जैसी मूवी के एडवर्टाइजमेंट होते रहते हैं। अब यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट होगा ये परमानेंट होगा। यहाँ पे यदि हम ट्रेनों की बात करें तो बिहार की पहली ट्रेन है one five one two five two six Banaras Patna Janshatabdi. अब इस ट्रेन में एडवर्टाइजमेंट आपको देखने को मिलेगी बहुत जल्द। अगली ट्रेन है यहाँ पे सारनाथ एक्सप्रेस जो कि छपरा से दुर्ग के बीच में चलती है। अगली ट्रेन है अंत्योदय एक्सप्रेस जो कि छपरा से लोकमान्य तिलक टर्मिनस के बीच में चलती है। अगली ट्रेन है Muzaffarpur Junction की ट्रेन, ट्रेन संख्या है one two five three eight three nine Banaras Muzaffarpur Bapudham superfast express. इस ट्रेन में भी एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा। अगली ट्रेन है इंटरसिटी एक्सप्रेस जो कि छपरा से नौतनवा के बीच में चलती है, ट्रेन संख्या है one five one zero five zero six. अगली ट्रेन फिर से इंटरसिटी एक्सप्रेस ही है, यह है छपरा वाराणसी इंटरसिटी एक्सप्रेस। अगली ट्रेन है दिल्ली के लिए चलने वाली ट्रेन संख्या one five one one six one five old Delhi Chhapra Loknayak express, इसमें भी एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा। और यहाँ पे जो बिहार की अंतिम ट्रेन है यह है ट्रेन संख्या one five one one four one three Chhapra Gomti Nagar express train, इस ट्रेन में भी एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा वाराणसी की कई सारी ट्रेनें हैं जिसमें कि काशी विश्वनाथ एक्सप्रेस जैसी ट्रेनें भी शामिल हैं। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही, मिलेंगे साथ के लिए। जय हिंद, जय भारत।